दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं किस तरह से आप Vaccine Certificate को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको सिंपली गूगल क्रोम में आपको टाइप करना है कोविन। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ये स्क्रीन आएगी और यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। इस वेबसाइट का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में नीचे दिया गया है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको लॉगिन करना है, यानी कि साइन इन कर देना है। साइन इन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर टाइप करना है, जिस नंबर से भी आपने वैक्सीन लेते समय अपना रजिस्ट्रेशन करवाया था। तो मैं दोस्तों यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। तो दोस्तों आपके रजिस्टर मोबाइल पर जो भी आपने मोबाइल नंबर डाला है उस पर एक ओटीपी चला जाएगा। तो दोस्तों आपको सिंपली ओटीपी यहाँ पर टाइप कर देना है। ओटीपी डालने के बाद आपको वेरीफाई प्रोसीड पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने आपका अकाउंट खुल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे नीचे शो सर्टिफिकेट। तो दोस्तों आपको शो सर्टिफिकेट पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों आप जैसे ही नीचे आते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड सर्टिफिकेट। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर देना है और आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड हो जाएगा। यदि आप दोस्तों इंटरनेशनल ट्रैवलिंग करना है तो आपको इस पर क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आपका पासवर्ड डिटेल यहाँ पूछा जाता है। आपको यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है और यहाँ पर आपको अपना पासपोर्ट नंबर टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों आपका जो है विदेश के ट्रैवलिंग के लिए सर्टिफिकेट डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आपको बताया है किस तरह से आप Vaccine Certificate को डाउनलोड कर सकते हैं।